राम राम साथियों, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जो एक कोकोपीट है, कोको ब्रिक्स है, पाँच किलो की जो ईंट है, इसको भिगोने के लिए, कहने का मतलब इसको फुलाने के लिए हमें कितने पानी की आवश्यकता होने वाली है। इसके अलावा साथ में हम जानेंगे कि जो कोकोपीट है इसको हम कहां कहां पर काम में ले सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। देखिए, बात करेंगे सबसे पहले एप्लीकेशन की कि इसको हम कहां कहां पर काम में ले सकते हैं, इसका उपयोग कहां कहां पर कर सकते हैं। तो पोटिंग मिक्स, अगर आपको गमले भरने हैं, गमलों में अगर आपको पौधे लगाने हैं तो वर्मी कंपोस्ट के साथ मिलाकर या मिट्टी के साथ मिलाकर आप इससे गमले भर सकते हो। इसके अलावा हैंगिंग पॉट्स आपने देखे होंगे, जो लटकने वाले जो गमले होते हैं उनको भरने के लिए आप काम में ले सकते हो। वेजिटेबल बेड्स, अगर आप सब्जियों की क्यारी लगाते हो तो क्यारी लगाने के लिए भी आप इसको काम में ले सकते हो। लैंडस्केपिंग के लिए आप काम ले सकते हो। लॉन, आप जानते हो कि जो गार्डन हम लगाते हैं तो गार्डन के लिए हम इसको काम में ले सकते हैं। फ्लोरिकल्चर, अगर आप फूलों की खेती करते हो तो उसके अंदर भी हम इसको काम में ले सकते हैं। रूफ गार्डनिंग, अगर आप छत के ऊपर सब्जियां वगैरह उगाते हो, फूल उगाते हो, गमले लगाते हो तो उनमें भी आप इसको काम में ले सकते हो। बात करें इसका वेट कितना है तो पाँच किलो का ये हमारे पास ये ब्रिक्स हैं, ईंट हैं और इसके जो साइज़ है तीस सेंटीमीटर इंटू तीस सेंटीमीटर इंटू बारह सेंटीमीटर है। और यहाँ जो एमआरपी लिखी हुई है वो छः सौ रुपये लिखा हुआ है, बट एक कम की आपको मिल जाएगी। ऑनलाइन भी आप इसको मंगवा सकते हो अगर आपको गमले वगैरह लगाने हैं, छत के ऊपर सब्जी लगानी है तो उसके लिए। इसके अलावा ऑफलाइन भी आपको मार्केट में मिल जाएगी। चलिए अब बात करते हैं कि जो पाँच किलो के हमारे पास ये ईंट हैं इसको भिगोने के लिए कितने पानी की आवश्यकता होगी और क्या प्रोसेस होगा, कैसे हम इसको भिगोएंगे और कितने समय के लिए भिगोएंगे। देखो जो दोस्तों, ये जो ईंट है ना, ये पाँच किलो की ईंट है कोकोपीट की, और इसे फुलाने के लिए हमें सत्रह लीटर पानी की आवश्यकता होगी। कहने का मतलब है सत्रह लीटर पानी में हम इसको डाल देंगे और तब जाके ईंट आपके फूलेगी और कम से कम आपको इसको चार घंटे तक फुलाना है। उसके बाद में आप क्या करोगे, जैसे आपको गमले भरने हैं, नर्सरी लगानी है तो आप इसको काम में ले सकते हो। तो चलिए देखिए इसका क्या प्रोसीजर है। सबसे पहले आपको इस तरीके का बड़ा सा कंटेनर आपको ले लेना है और इसके अंदर आपको कोको ब्रिक्स को डालना है। तो ये जो ब्रिक्स हैं ये पाँच किलो की ईंट हैं और पाँच किलो की ईंट को फुलाने के लिए हमें सत्रह लीटर पानी की आवश्यकता होगी। अब इसके लिए आपको क्या करना है, एक बड़ा सा कंटेनर आपको ले लेना है। अगर आपके पास ईंटें ज़्यादा है तो आपको पानी ज़्यादा लेना पड़ेगा और कंटेनर भी आपके पास बड़ा होना चाहिए। बट हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एक पाँच किलो ईंट के बारे में। तो पाँच किलो ईंट को हमें क्या करना है, नॉर्मली इस तरीके से इसमें रख देना है और पाँच किलो के लिए हम क्या करेंगे, सत्रह लीटर पानी हम इसमें डालेंगे। तो देखो यहाँ पर ये जो है मेरे पास दस लीटर पानी इस एक बाल्टी के अंदर भरा हुआ है, तो इसको हमें नॉर्मली इसके अंदर डाल देना है।
ये 10 लीटर हमने डाल दिया। इसके अलावा और पानी हम इसमें डालेंगे क्योंकि एक ईंट के लिए हमें 17 लीटर पानी की आवश्यकता होगी। तो ये पानी हमने और भी इसके अंदर डाल दिया है और पूरा ये अच्छे से डूब जाए, ठीक है। इस तरीके से हम इसको भिगो देंगे। ये पूरा डुबो देना है आपको 17 लीटर पानी में। और करीबन करीबन चार घंटे बाद क्या होगा, ये जो आपकी ईंट है ये फूल जाएगी और फूलने के बाद आप इसको काम में ले सकते हो। कहने का मतलब है आप इससे जैसे गमले के अंदर आपको भरना है तो गमलों में आप इसको भर सकते हो। इसके अलावा आपको नर्सरी लगानी है तो नर्सरी के लिए आप इसको काम में ले सकते हो। तो आज का जो वीडियो है इसमें आपने देखा कि एक ईंट को हम कैसे फुलाएं और कितने लीटर पानी में हम इसको फुलाएंगे। तो आज का वीडियो हम यहीं पे स्टॉप करते हैं। अगले वीडियो के लिए आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसकी अगली प्रोसेस क्या होगी और किस तरीके से हम गमले के अंदर इसको भरें या कैसे हम नर्सरी लगाएं, सबकी जानकारी आपको अगले वीडियो में दे दी जाएगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। आप सभी को मेरा राम राम, नमस्कार, जय जवान जय किसान, जय हिंद, बाय बाय।